हेलो फैंड वेल्कुम टो गोटन करियर आरार वी प्यों के इंटर्व्यू क्लासेश चल रही है दूसरी वीडियो हम आपको प्रोवाइट कर रहे हैं डेमो वीडियो सारी आपको चैनल पर यूट्यूब पर मिल जाएंगी इंटर्व्यू पर अच्छा परफॉर्म करना है से आप मैं आपको कैसे इंटर्व्यू के लिए क्या बोलना है क्या नहीं करना है क्या करना है सब कुछ हम यहाँ पर इस वीडियो में डिसकस करेंगे यह हैं वहां थोड़े से हैं पूरे देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल के कम्योंटी पीच पर जाएए और व सब्सक्राइब करेंगे मैंने आपके ये वीडियो जिससे आपका इंटर्व्यू का 90-95 परसेंट यहीं पर कवर हो जाते हैं चलिए वीडियो का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए पहला कमेंट चेक करिएगा वहांपर आपको ज्वाइन करने का लिंक मिल जाएगा अगर आपने 90 क्वेस्टन में में विध एक्ट एक्टी किये हैं तो आप उसी से अपना इंट्रोड़ेट्शन प्रिपेर कर सकते हैं पहली चीज है, be prepared, आप introduction देने के लिए अच्छे से prepare रहिए, आप bank के बारे में पता रखिए, bank की history और products के बारे में पता रखिए, उसकी services क्या है, उसकी बारे में पता रखिए, role of bank PO क्या है, specific requirement of the job क्या है, यह पता रखिए, ऐसा मने इस starting में क्यों बोला, क्योंकि जैसे ही आप introduction खतम करेंगे, या बोलेंगे, यह पुस्ता introduction में आप बोल दें, कि आप bank के job में क्यों आना चाहते हैं, तो आपका question basically, जो panel start करेंगा, वो इसी चीज़ से start करेंगा, कि आपको bank के बारे में पता क्या है, कितना पता है, माला banking होती क्या है, basic आपको पता है, कि नहीं पता है, जब आप introduction start करेंगे, एक थोड़ी सी with a little smile start करें, बिल्कुल ऐसा robot जैसा आप ना लगें, begin your introduction with a warm and confident smile to create a positive first impression, अगर आप बहुत नर्वास दिखेंगे, डरे हुए से दिखेंगे, तो जो panel पर आपका impression है, वो बहुत अच्छा नहीं पड़ेगा, and definitely आपके लिए negative work करेगा, state your name, introduction जब start करने हैं, पहले क्या मिलना है, जब introduction का जो starting करनी है वो आपको, वो clearly and confidently आपको अपने नाम से करनी है, sir, my name is Rakesh Sinha, ऐसे करके आपको करनी है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपने पहले कुछ और बता दिया, नाम अपना बताना ही भूल गए, नाम अपना लास्ट न बिलॉंग करते हैं, ठीक है, sir, हमारा नाम, sir, मेरा नाम ये है, मैं उज्जेन शहर का रहने वाला हूँ, मैं उज्जेन से हैसे बिलॉंग करता हूँ, sir, my name is Rakesh Sinha, I am from Ujjan, ऐसे करके आप बोल सकते हैं, जब आप नाम बोल देंगे और कहां के रहने वाले हैं, कहां से बिल हो, instead of your graduation और post-graduation, तो उसको आप specifically mention करिएगा, या फिर आगर आपने suppose B.com किया है, या आपने किसी finance-related subject में graduation किया हुआ है, तो उसको आप specifically mention करिएगा, कि sir, मैंने इस subject में graduation किया है, subject में mention करिएगा, क्यों, क्योंकि वो relevant field है, वो एक थोड़ा सा एक positive impact डालेगा पैनल पर, ह उससे related question जरूर आगे interview में पूछी चाह सकते हैं, उसके लिए भी आपको prepare रहना होगा, नाम बता दिया, कहां के रहने वाले हैं बता दिया, अपनी education qualification के बारे में बता दिया, उसके बाद आपको अगर कोई आपका work experience है, अगर आप इससे पहले कहीं काम करते आये हैं, अभ क्या करते थे, इससे आपकी job पर आने वाले interview पर कोई फरक नहीं करने वाला है, वहाँ पर आप क्या responsibilities handle करते थे, and basic एक उसका overview आप दे सकते हैं, उसके बाद आप discuss करिए अपनी achievement के बारे में, अगर आपने कोई एक ऐसी achievement, जो है कोई award जीता हो, कोई आपने sports में state level पे, city level कुछ represent किया हो, उसको आप mention कर सकते हैं, कोई आपने special exam qualify किया हो, उसको आप mention कर सकते हैं, ठीक है, कहीं भी आपको recognize किया गया हो, आप उसको mention कर सकते हैं, किसी social activity में involved हो, कोई certification मिला हो, आपको कोई NGO का हो, वो आप वहाँ पर जो है, achievement में mention कर सकते हैं, mention your significant achievement award or certification related to your academic or professional background, इस के साथ मैं यहाँ पर बोलूँगा, और social background, ठीक है, आपको कोई social background का भी कुछ बड़ा achievement है, तो उसको आप mention कर सकते हैं, express enthusiasm, ठीक है, communicate your genuine interest in the banking, कर सकते हैं, किलिए है, रजने का मैं यहाँ थे स्कता हैं, यहाँ पर एंवलें वाल आपस्या